नमस्कार दोस्तों मैर्शना सिंग पटेल आप सभी का विमन पैनेट पर बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे अमीर ब्यक्ति एलन मस्क के बारे में और जानेंगे कि कैसे इतना अमीर होने के बाद भी उनका जीवन स्टेबल नहीं है उनकी शादी सुदा लाइफ में बहुत अन्स्टेबल की है उधल उधल है दुनिया की सबसे मशूर कंपनी टेसलाग और स्पेसक सहित फुल आठ कंपनियों के मालिक एलन मस्क जनसंख्या बढ़ाने पर आजकल जादा जोड़ दे रहे हैं जी हाँ अब तक उनके फुल दस बच्चे हैं और भविश में कितने होंगे पता नहीं तीन बार तलाग दस बच्चे हाय तौबा एलन मस्क का ये वलवाही जीवर उनके अपने बिजनस में बैस्टता के साथ सार उनके निजी लाइन भी कुछ ज़्यादा ही प्रस्ट है सड़न डेट इंफेक्ट सिंड्रोम की वज़़ से मृत्य हो गई उसके बाद जस्टिन के साथ उनके कुल पांच बच्चे पैदा हुए जिसमें दो बच्चे एक साथ और तीन बच्चे एक साथ पैदा हुए जिनसे उनकी पहली बुलाका लंडन के मैफेर में विस्टि मिस्ट नामक बार में हुई थी रिष्टे में अनबन की वज़़ से 2012 में तलाक की स्थिती फिर आ गई लेकिन वापस रिष्टे में सुधार की वज़़़ से दोनों ने दो बारा 2013 में शादी की लेकिन एक साल बाद ही 2014 में Elon Musk में दूसरी तलाक याज का दाय्यर कीली लेकिन फिर साथ महने बाद ही वापस ले लिया फिर 2016 में रिष्टे को अन्त करने के लिए जिले ने मस्क से तलाक के लिए अरचिती और फाइनली तलाक लेंगी लिया उनकी अगली डेटिंग 2016 में ही अभिनेतरी एंबर हर्ड से शुरू हुई और रिष्टा 2017 तक चला लेकिन एलन मस्क ने इनसे शादी नहीं की एलन मस्क और ग्रिंस के तीन बच्चे हैं दो बेटे और एक बेटी उसके बाद नमबर 2021 में मस्क की ब्रेंचिप कंपनी निूरा लिंक के एक कारिकारी स्टिवोन जिलीस के साथ भी एलन मस्क के जुड़वा बच्चे हुए करेंटी उनका नाम उस्ट्रेलियन अभिनेत्री नताशा बैसिट के साथ देड़ करने के लिए चर्चे में हैं बीच में ये भी सुनने को मिला था कि गूगल के सह संस्थापक सर्जी ब्रिंट की पतनी निकोल शानहन के साथ भी एलन मस्क का रिलेशनशिप था जिसकी वज़े से ब्रिंट ने जैन्मरी 2022 में अपनी पतनी शानहन से तलाख के लिए अर्जी देती दोस्तों दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति के बारे में जानकर हमें यही पता चलता है कि जरूरी नहीं कि जिसके पास बहुत पैसा है उसकी जिन्दगी ही सबसे अच्छी हो या पिर जिनके पास पैसे की कमी है उनकी जिन्दगी सबसे खराब हो ये जिन्दगी है उतार चड़ाओ आते रहते हैं इतने अमीर होने के बावजूद उनको सच्चा प्यार नहीं मिला एक सफल वैवाहिक जीवन नहीं मिला तो क्या फायदा ऐसे पैसे कर उनसे अच्छे तो आप हैं हम हैं इतनी अजीब बात है कि दुनिया के सबसे अमीर बेक्ती के पास एक स्टेबल फैमिली नहीं है और कभी-कभी जिनके पास पैसे की कमी होती है फाइनिसियल प्रॉब्लम होती है इसलिए दोस्तों हम सबको अपने जीवन में जो भी है उसमें खुश रहकर भैरे रखते हुए एक वैबाहिक और सुख में जीवन जीने की पूरी कोशिश करने चाहिए दोस्तों इस वीडियो के जरीए आप एलन मस्क को क्या संदेश देना चाहते हैं यह कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिजेगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कर दिजेगा बहुत बहुत धन्यवाद अमारे साथ बन रहे हैं